Good evening everybody, welcome to my channel TheInvisibleTrader. Hope आज इस हफ्ते लोगों ने पैसे बनाए होंगे, एक्सेप्ट ट्यूसडे। ट्यूसडे भी कुछ लोगों ने बनाए होंगे डेफिनेटली। ये जो इतना बड़ा फॉल हुआ था, मैंने इसका वीडियो ऑलरेडी बनाया है। आ, अगर आपको याद होगा वेडनेसडे का वीडियो मैंने बताया था कि यहाँ पे क्यों हमें बाय नहीं करना चाहिए था, क्योंकि ये डे का हाईएस्ट टारगेट था। ठीक है, अब जिसने सेल किया होगा उस सेल्स में आइडियली कितना लिया होगा पता नहीं, हम लोग तो, मैं तो लास्ट में आया था, it was a loss, eighteen thousand loss, शायद मैंने ये बोला भी था। एंड ये पूरा हमने उसके ऊपर कवर कर दिया वेडनेसडे को, थर्सडे को एंड फ्राइडे को, right. Friday actually not big money, but Wednesday को बहुत बढ़िया पैसा था। निफ्टी को अगर आपको याद होगा इसी लेवल के आसपास कहीं पे दिया था। Bank Nifty का मुझे याद है, निफ्टी का याद नहीं है। देन थर्सडे भी अगर देखोगे the astro has worked wonderfully, no doubt about that. Friday problem ये हो गई थी कि हमने जो बाइंग करी थी उस बाइंग में लास्ट में मूवमेंट आया, तो जिन लोगों ने करंट एक्सपायरी में गेम खेला होगा उनको डेफिनेटली लॉस हुआ होगा, जिन्होंने नेक्स्ट एक्सपायरी में खेला होगा उनको कोई लॉस नहीं हुआ होगा। That's I am hundred percent sure. ठीक है, Bank Nifty की अगर आप बात देखो, मैंने वेडनेसडे थर्सडे को मैंने वीडियो नहीं बनाया था, मुझे याद पता नहीं, देखना पड़ेगा। आ, वेडनेसडे को मैंने क्या बोला था, ये 550 के लेवल के आसपास अगर मार्केट आता है तो आपको एक बाइंग लेना चाहिए, ब्लाइंड बाइंग काइंड ऑफ सब। आप अगर देखोगे थाउजेंड पॉइंट का मूव, और हमने यहाँ पे कमाया, ये ऑलरेडी बता चुका मैं शायद। फ्राइडे का जो वीडियो मैंने बोला था, मैंने आपको क्या बोला था, फाइव फिफ्टी, ये यही लेवल जो था सेम लेवल मैंने बोला था, यहाँ पे अगर मार्केट आएगा तो आपको डेफिनेटली बाय करना है। हालांकि इंट्राडे में मैंने ये एक लेवल दिया था जहाँ पे मार्केट ने ये रेड कैंडल बनाया था, और इसका भी मैं एक वीडियो बनाऊंगा क्योंकि लोगों ने ना उस दिन in that video people in that level people got confuse and bought here. मैंने बोला था टेन थर्टी के बाद बाय करना, टेन थर्टी वाज here, ten thirty से पहले रेड कैंडल आ गया था। Then our level was three eighty eight if I remember, three eighty eight का लेवल था, मार्केट फोर हंड्रेड से ऊपर गया, ट्वेंटी थर्टी पॉइंट से ऊपर चला गया, right. Three eighty eight was a blind buy. जैसे निफ्टी में मैंने ब्लाइंड बाय दिया था फ्राइडे को, अगर आपको याद होगा टू सिक्सटी सिक्स, ये वाला, ये वाला लेवल था, मार्केट हंड्रेड पॉइंट्स दिया। फिर इसीलिए देखो ये लेवल को काटा नहीं मार्केट, और यहाँ पे मैंने बाय जोन बना के भी आपको दिया था कि मार्केट में आपको आइडियली ट्रेड कैसे करना है, राइट, करेक्ट। और लास्ट में अगर देखोगे मार्केट उसी पॉइंट से दोबारा हंड्रेड ट्वेंटी पॉइंट्स दिया है। तो things has worked, things will not or might not have worked for people who were trading in the current expiry. क्योंकि मूव जो आया वो तीन बजे आया, तब तक तो प्रीमियम पूरा जीरो हो चुका होगा। कितना भी बड़ा मूवमेंट दे दे, unless you are on ATM price, आप पैसे नहीं बना सकते थे, ठीक है। But view was not wrong. एक रेड कैंडल आया हमारे लेवल के नीचे, बस एक रेड कैंडल आया। जब भी मैंने यहाँ पे एग्जिट कर लिया था, अगर आपको याद होगा, यहाँ पे हमारी एंट्री थी, मार्केट ऊपर गया, डेढ़ सौ पॉइंट ऊपर गया, मैंने होल्ड करा, मैंने सोचा थोड़ा और ऊपर जाएगा। जब ये रेड कैंडल बना, दूसरा बना, तीसरे में मैं आउट हो गया। Okay, that was a zero loss zero profit game for me, right. But अगर आप देखोगे हमारे लेवल से, it was only one red candle only, but it was expiry day and that is why you guys might have problem, ठीक है। इसलिए ऑप्शन बायर को मैं हमेशा बोलता हूँ, एक्सपायरी डे पे नेक्स्ट एक्सपायरी का बाय करो, करेंट एक्सपायरी का अगर बाय करो तो फटाफट निकलो। जैसे मैंने यहाँ पे फटाफट निकल गया, मैं इसको होल्ड कर सकता था बट मैंने होल्ड नहीं किया because it took almost three hours to give the move, right. वहां पे तो जीरो हो ही जाता है एनीवे, ठीक है। So that was this week's performance, except Tuesday जो हम लोग प्रेडिक्ट नहीं कर पाए थे कि इतना बड़ा फॉल होगा। Rest of the days has gone मोटा मोटा well, right, no doubt about that. And then coming to next week video, right, okay okay coming to next week levels, ये मैंने कुछ लिखा है यहाँ पे, ये मार्केट टाइमिंग, इसमें से मैंने क्या बोला है, जो देखो एक चीज मैंने तो लेवल दिया है, आ, दूसरी चीज है मैंने साइकोलॉजी की बात करी है कि मार्केट में क्या हो सकता है, so that you have to read. जो पहले हम ये देखते हैं कि मार्केट कैसे रिएक्ट कर सकता है, राइट। सो अगर हम बात करें मंडे की, सो मंडे हमारा मॉर्निंग में थोड़ा सेल दिख रहा है, फिर ten fifteen to one thirty five buy दिख रहा है, one thirty to two fifty sell दिख रहा है, two fifty to three thirty buy दिख रहा है। Depending upon the sell and buy का साइज, सेल का साइज बड़ा वैसे दिख नहीं रहा है, तो we should be down side capped on Monday. Intraday intraday की बात कर रहा हूँ, okay. And this all views are without gap up gap down. Gap up gap down हो गया तो उसी तरह से आपको शिफ्ट करना है, वो पता है आपको, लेवल वैसे शिफ्ट करना है। Thirty December nine fifteen to nine forty five sell है, this might be a little bit good sell. Ten to twelve fifteen buy है, twelve fifteen to twelve forty five another good sell है, two forty five to three thirty slow buy है। और ये हमारा वन डे बिफोर बजट का इंडिकेशन देगा। दैट मीन्स अगर थर्टी सॉरी दिसंबर नहीं है जनवरी है, मैंने चैनल में चेंज कर दिया है यहाँ पे आप, सॉरी जनवरी है, तो ट्वेंटी नाइन जनवरी, थर्टी जनवरी, थर्टी फर्स्ट जनवरी। तो थर्टी जनवरी को अगर लास्ट मोमेंट में बाइंग आती है two forty five to three thirty, and we are not talking about three to three thirty, we are talking about two forty five to three thirty. अगर मार्केट में बाइंग आती है that would be a indication के बजट में हमारा हल्का सा रैली होगा। मैंने ग्रुप में क्या बोला था, What I told in the group is basically in the this year budget, we might not see a big rally. That means the entire week will not be rally. You will see both side moves. Okay, both sides move. So Monday and Tuesday, तो I would recommend you don't play positional because you will see both side moves, especially option buyers intraday ही play करो. But अगर थोड़ा सा आपको risk लेना है, if you want to take a little bit of risk, 38 December, if 245 to 330, we might see a little bit of buy, even little buy after this good sell. बड़ा sell होगा, उसके बाद थोड़ा सा भी हल्का buy. तो कंडीशन याद रखना कि जो सेल होगा, that sell should not end towards the day low. It should recover a little bit. If the recovery happens, then this move I would consider के मार्केट में whatever the buyers are there, the weak buyers, उनको मार्केट से निकाला गया है for the small budget rally. तो थर्टी दिसंबर को अगर ये सिनेरियो होता है, थर्टी फर्स्ट दिसंबर देखो मॉर्निंग से ही हमारा दो बजे तक बाई है। It's a one day before budget. Okay, two to three sell है। Again people will take the weak hands out and three to three thirty buy. तो दोनों डेज में थ्री टू थ्री थर्टी में बाइंग रिकवरी हमें दिखनी चाहिए। That will keep us in good faith that budget तक हमारी रैली हो सकती है। Now budget is on first February. I will make a special video for budget anyway. Budget I don't have big expectations, but retailers will have. So there would be a bull trap that will happen, that I think. First February might be a gap up. P तो लेना ही नहीं है। थर्टी फर्स्ट दिसंबर, सॉरी थर्टी फर्स्ट जनवरी को do not take P. Okay, and uh, first February I am guessing a gap up and go till one o'clock, and then when the budget will be over, there will be a dump candle because I'm not expecting anything great in this budget. Okay, and ये जो थ्री थ्री थर्टी वाला बाई है बजट डे में astro के हिसाब से, <coughs> यहाँ पे बाय मत करना, सेल कट कर देना, बाय मत करना, because you don't know three thirty का सपोर्ट <laughs> बन जाएगा। That's not my expectation, because my expectation is very, very high on the budget day second half, where I'm expecting a dump candle. I'm expecting ideally a dump candle on budget day second half. Okay. 2nd February, 9 to 10:45 buy, 10:45 to 11:30 sell, 11:30, typical Friday. It might close positive, but range bound. So जो मैंने बोला था ट्यूसडे का ये जो बड़ा फॉल है जहां पे मार्केट में वीक हैंड्स को निकाला जाएगा, after this fall हाँ, और Wednesday morning, Wednesday morning gap down हो गया तो अलग बात है। ओके, पी मैंने आपको थर्टी फर्स्ट दिसंबर को मना किया लेने के लिए, यहाँ पे आप ले सकते हो प्रोवाइडेड दैट ये डाउन साइड करे और astro का three thirty two three thirty buy ignore कर दे, तब भी आप ले सकते हो हल्का सा। बट वेडनेसडे अगर गैप डाउन हो गया तो आपको ब्लाइंड बाई उठाना है मार्केट में थर्टी फर्स्ट जैन को, और वो मार्केट रैली देना चाहिए आपको। ओके, थर्टी फर्स्ट जैन को I am expecting a rally. वैसे भी it is, it is the monthly expiry, I think so, right? Monthly expiry है मैंने से, ठीक है, डेट बाद में देखते हैं। तो एनीवे मंथ एंड है, वन डे बिफोर बजट है, and there is a reason for retailers to stay bullish. Bank Nifty में होगा नहीं होगा I don't know, Nifty में डेफिनेटली होगा। Bank Nifty Nifty का डिफरेंस अभी बताता हूँ। Nifty में ये होगा because a lot of results are coming up and I am expecting good results. This is the results season coinciding with the budget. So एक rally thirty first, first February first half तक अपन मार्केट में देख सकते हैं। एवरीबॉडी इज क्लियर? ये था हमारा टाइमिंग के हिसाब से व्यू, ठीक है, कि टाइमिंग के हिसाब से, साइकोलॉजी के हिसाब से हम मार्केट में कैसे बिहेव कर सकता है मार्केट, ठीक है। Now coming to the price action का भी, ठीक है, प्राइस एक्शन को हम ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं rather than the, uh, timings, but match करना चाहिए। देखो Bank Nifty में एक छोटा सा डब्ल्यू बना है, right? What I say is basically in this kind of W, it's ideally a weak W. It's a weak W. Bank Nifty में अगर डेली कैंडल देखोगे, okay, compare to Nifty, Nifty का भी मैं दिखाता हूँ, बट Bank Nifty में अगर आप डेली कैंडल देखोगे, it's a weak candle, okay. जैसे ये बड़ा डंप हुआ है, मार्केट यहाँ पे सस्टेन किया, ये पैटर्न पावरफुल होता है प्रोवाइडेड दैट यहाँ पे थोड़ा सा वीक बड़ा होता तब पावरफुल पैटर्न होता है। बट Bank Nifty में वो नहीं है, आधा स्ट्रांग है, आधा स्ट्रांग मतलब आधा कमजोर है, हाफ हाफ स्ट्रांग हाफ कमजोर, ओके, हाफ वीक। तो Bank Nifty में मार्केट कितना बड़ा जाएगा we don't know, but budget में अगर बैंक रिलेटेड कुछ चीजें आ गई तो हम सरप्राइज भी देख सकते हैं, ओके। तो Bank Nifty will be volatile. Expect हम Bank Nifty में बड़ा कुछ नहीं करेंगे, बट अगर मिल गया तो उसको छोड़ेंगे नहीं। जैसे मैंने थर्टी फर्स्ट और फर्स्ट फरवरी का जो आपको सिनारियो और साइकोलॉजी बताया उसके बेसिस पे हम छोड़ेंगे नहीं मार्केट, ठीक है। मिलेगा कितना देखते हैं, बट रीजनेबल टारगेट मैं आपको देता हूँ कि रीजनेबल टारगेट क्या हो सकती है। Nifty में अगर हम बात करें, Nifty में आपको थोड़ा डेली कैंडल स्ट्रॉन्ग दिखेगा क्योंकि you have a marubozu candle here. Marubozu candle का हाई और फ्राइडे का हाई, ये दोनों हाई इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने यहाँ पे एक वर्चुअल बाय जोन बनाया। This not an actual buy zone, okay. इसका फंडा मैं बाद में बताऊँ, एक्चुअल और वर्चुअल में डिफरेंस क्या होता है मेरे हिसाब से। Virtual buy zones are which are not to be seen by the SMC concept, that means smart money concept, okay. Smart money concepts के हिसाब से जो बाय जोन आपको दिखता नहीं है, and we do some other analysis and we think that this might be a buy zone, it has a condition, I'll tell you the condition, then that buy zone I call it as a virtual buy zone, okay. Now buy zones which are seen by smart money concept, which are strong, वहां पे मैं आपको दे ही देता हूँ। जैसे फ्राइडे को दिया था 260 का लेवल मैंने दिया था, मैंने बोला था यहाँ से मार्केट 100% ऊपर जाएगा, इसलिए मैंने ग्रुप में भी रिमाइंड किया कि यहाँ पे ब्लाइंड बाई है आपका, क्योंकि वो स्मार्ट मनी कॉन्सेप्ट वाला बाई जोन था, बहुत सिंपल था, ठीक है। This is a virtual buy zone, okay. इसमें कंडीशन क्या होता है, the condition here is this buy zone in the entire week, next week कभी भी इस बाय जोन का बॉटम नहीं कटना चाहिए अगर मार्केट ऊपर ओपन होता है। नीचे से अगर गया तो ठीक है चलेगा, बट नीचे से एक बार ऊपर अगर टिक गया फिर दोबारा कट नहीं होना चाहिए, दैट्स कंडीशन। गैप अप अगर मार्केट हो गया तो भी ये कट के सस्टेन नहीं होना चाहिए on Monday, that's the condition. अगर ये नहीं होता है then this buy zone becomes a very very strong buy zone for your upside rally, ठीक है। क्या समझा, समझ में आया? नहीं आया तो कमेंट कर देना, समझाने की कोशिश करूंगा नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। बट अगर ये बॉटम थोड़ा सा आप नीचे भी ले सकते हैं, एक्चुअली ये क्लोज ले सकते हैं, बाई जोन को थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं, मैंने नहीं बढ़ाया बट आप बढ़ा सकते हो 350, ये जो लेवल मैंने बढ़ाया 350 फ्राइडे की क्लोजिंग, चलो कर लेते हैं, कोई इशू नहीं, ये रहने देते, मैंने क्यों बनाया देखना पड़ेगा, बट आप 350 लेके चल सकते हो। तो 350 नहीं कट, कट के सस्टेन नहीं होना चाहिए, it's not sustain after cutting 350। जब तक ये कंडीशन वैलिड है हम बाय ऑन डिप्स में मार्केट में रहेंगे, और ये टॉप अगर नहीं कटता है, रिटेस्ट नहीं होता है, तो हम रैली डेफिनेटली मार्केट में देख सकते हैं Nifty में, ओके। बाकी ऐसा कोई कुछ लोग पूछेंगे सर लास्ट वीक भी आपने बोला था कि बड़ा फॉल नहीं होगा बट ये डंप हो गया। देखो ये डंप तो प्रेडिक्ट नहीं कर सकता, ये टाइमिंग में भी नहीं था, प्राइस एक्शन के हिसाब से भी नहीं था ये, okay. It was managed just by hitting HDFC, couple of banks and Reliance, that's it, okay. Heavy weight index को ठोक के ये कैंडल बनाया गया है। हाउएवर लॉस तो किसी को नहीं होना चाहिए था क्योंकि मैंने टॉप का टारगेट दिया था, ठीक है। Anyway coming back to this week, मुझे देखो टाइमिंग ना प्राइस एक्शन किसी के हिसाब से मुझे बड़ा कैंडल तो नहीं दिख रहा। अब हो गया तो देखेंगे, मैं कल का टारगेट देता हूँ उसके हिसाब से देखना। वीकली का टारगेट डू डाई लेवल हमारा 400 है, ठीक है। 350 is the ultimate support we have. यहाँ से अगर मार्केट नीचे गया तो हमारा कोई बाय नहीं होगा। In this zone we are not going to buy anything, our buy only will happen at 184, जहां से मार्केट ऊपर गया है ना उसी लेवल से, या फिर ये या 150 टू 180, ये जो बाय जोन है वीकली की बात कर रहा हूँ। अगर हमारा व्यू गलत जाता है, मार्केट नीचे भी आता है, तो बाइंग आपकी 150 टू 180 से ही होगी। यहाँ से भी रैली आप देख सकते हो, ठीक है। बट मुझे नहीं लगता और मेरे हिसाब से यहाँ तक आना भी नहीं चाहिए। मंडे मार्केट आइडियली फ्राइडे के ऊपर क्लोज करना चाहिए। ट्यूसडे गिरेगा, रीटेस्ट करेगा, that's a different thing. But यहाँ पे अगर रीटेस्ट किया, जैसे मैंने बोला ये वर्चुअल बाई जोन अगर रीटेस्ट किया, कंडीशन मैंने अभी क्या बताया था आपको, मंडे अगर बाई जोन के ऊपर सस्टेन करता है तो ये बाई जोन आपका स्ट्रॉन्ग बाई जोन बन जाएगा, ठीक है। वर्चुअल बाई जोन से स्ट्रॉन्ग बाई जोन बन जाएगा। Now this strong buy zone, if Tuesday it is retested after the good sell, then you play for a rally towards target 1 700, target 2 800, मोटा मोटा, ठीक है, टारगेट 3 22,000, ये गैप फिल। ओके, तीन टारगेट है, तीन टारगेट टारगेट में से कंसिडरिंग बजट रैली 21,800 का टारगेट हमें लेके जाना चाहिए first February till 1 PM. That means we are talking about a 500 point का rally from this week's closing, Friday's closing. ठीक है, बहुत है, इसके ऊपर चला गया भावनाओं में बह के बजट तो फर्स्ट फरवरी से फर्स्ट हाफ तक रखेंगे, जहां तक गया गया है। But my target would be reasonably 700, 800, 22,000, three targets. Okay, that's it. Bank Nifty की अगर मैं बात करूं, bank Nifty में भी सेम फंडा रहेगा आपका। Bank Nifty में भी बाई जोन का, ये भी वर्चुअल बाई जोन है, 45,100 का जोन है जो फ्राइडे की ओपनिंग है। हाउएवर आपकी जो स्टॉप लॉस होनी चाहिए, ये जो क्लोजिंग है 44,900, 44,900 जो क्लोजिंग है फ्राइडे की, फ्राइडे की क्लोजिंग के नीचे अगर मार्केट ट्रेड करता है आपको बाय में हिम्मत दिखाना ही नहीं है। इसके ऊपर कोई भी लेवल से आप मार्केट में बाय ऑन डिप्स में रह सकते हो, but not below this level. अगर मार्केट इस लेवल के नीचे ट्रेड करता है, as I said in bank Nifty, in this range we do not have any buying. Everybody is clear? In this range we do not have any buying. We will only buy at the bottom और 44,300 के 44,300 के आसपास आप बाय कर सकते हैं, ठीक है। फ्राइडे का लेवल था 388, 300, 45,300 के आसपास आई मार्केट में बाय कर सकते हो अगर हमारा व्यू गलत जाता है। हाउएवर मेरा जो व्यू है, मार्केट ये लो के नीचे नहीं जाना चाहिए। मार्केट मंडे अगर ये बाई ऑन के ऊपर खड़ा हो गया, 45,400 के ऊपर मार्केट खड़ा हो गया, ट्यूसडे अगर सेल आता भी है, जैसे ही ये बाई जोन रीटेस्ट करेगा अराउंड 45,300 टू 400 के जोन में, टॉप से भी ले सकते हो, 400 से भी ले सकते हो, तो आप एक रैली 2-3 दिन के लिए देख सकते हो। Target would be 46,100, target 2 would be 47,100। ये मैंने लेवल आपको पहले भी दिया था, ये ब्रॉडनिंग पैटर्न का मिडिल जहाँ से मार्केट गिरा, अगर आपको याद होगा मैंने बोला था मार्केट को अगर ऊपर जाना होगा ये मिड लेवल के ऊपर इसको सस्टेन करना पड़ेगा, और ये यहीं से गिर गया, ये डिस्कस किया था हमने। तो अगेन एंड इसमें अगर मैं थोड़ा सा अपना सप्लाई जोन खोल देते हैं, अपना डिमांड सप्लाई जोन अगर खोल देते हैं यहाँ पे, तो आपको यहाँ पे तीन जोन्स दिखेंगे। And that is one of the reason I said कि bank Nifty may not give a ultra ultra huge rally. Okay, जैसे यहाँ पे हमने एक बाई जोन है, वो अभी सेल जोन में कन्वर्ट हो गया होगा, रेजिस्टेंस बनेगा ना, ये जोन है अपना, ये जोन है अपना, तीन तीन जोन है। ये जोन मैंने लास्ट वीक बना के आपको दिया था, तीन तीन जोन है, इसको काट के ऊपर जाना, चलो भावनाओं में बह के बह भी गया तो अपर ट्रेंड लाइन टेस्ट कर देगा, उससे ज्यादा नहीं करेगा। दैट मीन्स 200 पॉइंट, 200 पॉइंट ज्यादा से ज्यादा और जाएगा, क्योंकि यहाँ, यहाँ से तो इसको गिरना ही है 100% अगर गया तो, मुझे नहीं लगता यहाँ तक जाएगा। 47,100 तक मार्केट आने की पॉसिबिलिटीज है। हाउएवर और टारगेट हम दो कंडीशन, दो स्टेजेस में लेंगे। निफ्टी में तीन स्टेजेस हैं, Bank Nifty में दो हैं, तीन आप उसको ऐसे ले सकते हो। मार्केट 45,450 के ऊपर सस्टेन किया, मतलब यहाँ से टारगेट 1, टारगेट 2 46,100, टारगेट 3 47,100। ये जो 1000 पॉइंट की रैली इस बार आएगी ये सीधा आएगा। And that is what I am expecting on 31st January and 1st February, first half में till 1 PM. Okay, that means Monday और ट्यूसडे मार्केट ये वर्चुअल बाय जोन के ऊपर सस्टेन कर जाता है, और वेडनेसडे को मार्केट अगर ये लेवल काट जाता है, ठीक है, तो मार्केट 47,100 आने में मार्केट को कोई रोक नहीं पाएगा। That is my personal view, but whatever level you are getting, 47,000, 46,700, 46,800, 47,100, whatever level, budget day में after 1 PM or 1:30 PM, you are not going to have any C position because I am expecting a dump candle.
ओके, और बजट डे में ये जितना बड़ा रैली देगा फर्स्ट फरवरी को, उतने का ही ये फॉल देगा। That's what my thought. थोड़ा सा ज्यादा भी दे, दे दे, you don't know. Hope everybody is clear on the weekly views. Okay, now Monday की ट्रेडिंग में आते हैं। मंडे अपन ट्रेडिंग क्या कर सकते हैं, ये लेवल्स याद रखना, दे दिया है, स्क्रीनशॉट लेके लेवल ड्रॉ कर लेना, बहुत काम आएगा। मैं आप बाद में देखना इसका पावर। ओके, कल की जो ट्रेडिंग है बहुत powerful, super powerful level is this 44,780, जो मैंने फ्राइडे को दिया था एक लेवल, एक बाइंग का ना, बाइंग का तो नहीं दिया था, मैं उसका भी वीडियो बनाऊंगा कि how how do you read my levels in intraday. ये तो हम प्लान करते हैं, बट प्लान करने के बाद जब मार्केट ओपन होता है तो लेवल्स में थोड़ी सी चेंजेस आते हैं। There are some changes that happen in the level, so I redefine my level a little bit, क्योंकि वो जो रीडिफाइंड लेवल्स होते हैं वहां पे मार्केट की रिएक्शन बहुत जबरदस्त होती है। ओके, इंट्राडे वीडियो जो हम प्लान करते हैं वहाँ पे बाय जोन या फिर मैं ब्लाइंड बाय दे रहा हूँ तो वहाँ पे आप हंड्रेड परसेंट खेल सकते हो, अदरवाइज वो थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होता है। Anyway, so tomorrow this is going to be a very very strong level. Market अगर आपको डबल बॉटम में कल इंट्राडे में मिलता है, ब्लाइंड बाय आप कर सकते हो। अगेन सेम लेवल 44,450 के फोर सेवेंटी, फोर सेवेंटी के आसपास आप बाय कर सकते हो। अदरवाइज मार्केट आप 44,800 में भी बाय कर सकते हो। मार्केट हमारा मंडे क्या बोल रहा है, तो 29 of Jan market is telling this. Market हमारा बोल रहा है कि 9:15 टू 10 सेल होगा, दैट मीन्स ओपन होते ही मार्केट सेल होगा। बढ़िया, this is our powerful level pivot है ये आइडियली 44,800 के लेवल से 10:30 के बाद हम मार्केट में यहाँ तक लेके आने की कोशिश करेंगे, या मार्केट यहाँ तक भी आ सकता है। व्हाट एवर, ये जो स्विंग का लेवल मैंने बनाया है, टारगेट आपका ये बाई जोन का इससे टॉप होना चाहिए। सेल आपका अगर यहाँ पे पहुंच गया तो आप सेल 132 245 सेल कर सकते हो। अगर मार्केट देखो, मार्केट अगर इस लेवल के ऊपर गया 45,250 के ऊपर गया तो सेल अगर बीच में सेल हो सकता है, ऐसा नहीं कि नहीं होगा, सेल हो सकता है। जैसे 132 245 का सेल है, जरूरी नहीं कि टच करके सेल करेगा, ये बीच से भी सेल हो सकता है। बट इसमें 100% कॉन्फिडेंट क्या है कि अगर सेल हुआ और 245 के आसपास ये लेवल दोबारा मिला तो ये 100% ये लेवल को जाके टच करेगा। समझ में आया मैं क्या बोल रहा हूँ? 250 टू 550 ले लो, 300 पॉइंट। ये जो 300 पॉइंट की बाइंग है, that magic will happen in between 245 to 330, 45 minutes में 300 पॉइंट का मैजिक आपको दिख सकता है। कंडीशन इसमें क्या होगा कि मार्केट ये लेवल क्रॉस कर जाए, 130 वाला जो बाई है उसी में ही क्रॉस कर जाए, ये 20 से गिरे, यहाँ से गिरे, वी डोंट केयर कहाँ से गिरेगा ये, 140, 130 टू 245 में कहीं से भी गिर सकता है। बट अगर ये 245 के आसपास यहाँ पे मिला और आपको ग्रीन कैंडल मिला, 300 पॉइंट की बाइंग कोई नहीं रोक सकता।
ठीक है, ये, ये ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूँ, ठीक है। बाकी यहाँ पे तो ब्लाइंड बाय दिया ही मैंने, उसके हिसाब से ट्रेड करना कैसे करना है। Nifty की अगर हम बात करें, Nifty देखो डबल बॉटम मिला तो blind buy, there is no doubt about, but मिलेगा नहीं, मुझे नहीं लगता। Nifty इतना कमजोर है कि यहाँ तक आ जाएगा, ठीक है। हाई चांसेस ये है कि Nifty ऊपर खुले हल्का सा, या फिर फ्लैट, फ्लैट खुले। मार्केट जैसे ही खुलेगा, अगर ये लेवल कटा आपका 350 अगर कटा तो मार्केट ये डे लो तक एक बार आएगा, 250 100 पॉइंट की सेल मार्केट दे सकता है, पर 350 का लेवल मार्केट में पहला 5 मिनट में कट जाना चाहिए, इन फर्स्ट 5 मिनट्स। तो यहाँ से आप बाय करोगे, दोबारा यहाँ तक लेके आओगे, ठीक है। अभी 145 तक मार्केट कहाँ तक आता है, यहाँ तक आता है या यहाँ तक आता है? यहाँ तक अगर आता है तो सेल कर देना। 245 तक देखो कितना सेल होता है, 400 से 50 पॉइंट का अगर सेल हो, अगर ये हुआ फिर 330 में ये शॉर्ट कवरिंग कर सकता है, ठीक है। और मैंने जैसे बोला bank Nifty में कम मूवमेंट आएगा, Nifty में बड़ा मूवमेंट आ सकता है, okay. So that means we are talking about a 200 250 point के आसपास का buying from the bottom. Is it possible? Condition यही है, ये लेवल ध्यान करके रखना 360 के आसपास, 350 के, जिसको काट के नीचे आएगा अगर ये सिनारियो हुआ तो। अगर ये नहीं हुआ, मार्केट बड़ा गैप अप कर देता है, तो आपको यहाँ से बाइंग करनी है। उस केस में 100% सेल यहाँ से आएगा, 550 से आएगा, और यहाँ से फिर दोबारा उठा के 550 तक लेके जाना है आपको। ये, ये जो दे है यहाँ तक वेट मत करना, ठीक है। ग्रीन बनेगा तो वेट मत करना, मतलब रेड रेड बन रहा है यहाँ पे बाय मत कर लेना है। यहाँ से यहाँ तक ये रेंज पे कहीं पे भी मार्केट ग्रीन बने आप बाय कर सकते हो towards the day high again, ठीक है। पैटर्न तो यही बनेगा, मतलब बाय ऑन डिप्स रहेगा, मोटा मोटा सेल कितना बड़ा होगा वी डोंट नो। और मार्केट अगर बड़ा गैप डाउन कर जाता है ओपनिंग रेंज डे ब्रेकआउट में, ओआरबी में, ये लेवल अगर कटा 10 बजे के बाद कभी भी 250 का लेवल का बिलो, ये लेवल में से कहीं पे भी मार्केट अगर गैप डाउन करता है, मुझे नहीं लगता है कि होगा, बट होगा तो 250 लेवल कभी भी कटा 10 बजे के बाद आप 350 100 पॉइंट्स की बाइंग इजीली कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद फॉल, उसके बाद again buying, market will close towards 400 का लेवल अगेन ऑन मंडे, बट ये सिनेरियो नहीं होना चाहिए, ठीक है। वीडियो शायद लंबा हो गया, बट आई होप जो दो तीन चीजें बने हैं इसमें से कुछ आपको सीखने को मिला होगा, जो बाकी, बाकी जो होगा आप लाइव में देखेंगे। Thank you very much, good night, जय माता दी।